वेल्कम बैक टू दिस चैनल सो फ्रेंड्स आपको पता होगा इंडियन मार्किट में 12 सेप्टेंबर को वीवो टी 3 अल्टरा स्मार्टफोन लोग चुने वाला है और यह वीवो टी सिरीज का काफी प्रिमियम डिवाइज रहेगा और स्मार्टफोन में फीचस भी काफी प्र लाइक जरू कर देना और अफ्कोस चैनल पर पहली बार आये हो तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले दोस्तों बिल्डू का डिजाइन की बात करें तो इस स्मार्टफोन का डिजाइन है और यह स्मार्टफोन में फ्रेंड्स आपको प्लास्टिक फ्रेमी देखने को मिलेगा और बेक साइड पर गलास प्रोडेक्शन दी गई है तो बिल्डू क्याल्टी आपको डीसेंट देखने को मिल जाएगी बाकि यहाँ पर आपको आइपी 68 रेटिंग भी देखने को म जहां पर आपको 10 bit colors HD 10 plus का support देखने को मिल जाएगा डिस्प्ले एक्स्प्रियंस काफी immersive रहता है यहां पर आपको 10 bit colors के साथ display की quality काफी better देखने को मिल जाती है और बेजल्स वगेरा भी काफी जदा कम दिये गए हैं वाकि 120 की हाइट स्क्रिने फिशेट देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको 4500 नीड़ की पीग बैटनेस का support देखने को मिलेगा तो आपको बड़िया देखने को मिलने वाली है पफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो वीवो टी-3 अल्ट्रा स्मार्टफोन में गाईज आपको परफॉर्मेंस काफी क्रेजी देखने को मिल जाएगी स्मार्टफोन में आपको मीडिया टेक डेमंसटी 9200 प्लस चिपसेट देखने को मिलेगा और यह चिपसेट गाइस काफी जदा पारफुल प्रोस सर रहता है इसके अंत्तुस कोर्स की बात करें तो यह आपको 1.6 मिलि सकती है जो कि आएगेस आपको टूब वेरियंट के अंदर देखने को मिलेगी बाकि स्मार्टफोन आउट दो बॉक्स एंडूर्ड 14 पर आएगा और इसमें आपको दो साल के मेजर ओस अब्डेट्स भी देखने को मिल सकते हैं कैमरा के बारे में बात करें तो वीवो टी 3 अल्टरा स्मार्टफोन में केमरा सेट अप भी काफी बढ़िया दिया गया है विकौँ स्मार्टफोन में आपको रियर साइट पे डूवल के मरा का साटप देखने को मिल जाएगा और यहां पर गाइज प्राइमरी सेंसर फिट 10 Megapixel का द दिया गया है जहां पर आपको तो पे भी 50 मेगा पिक्सल का सेंटर पंचोल सेलफी केमरा दिया गया है और यहां पर भी आपको 4K वीडियो रिकोर्डिंग का स्पोर्ड देखने को मिल जाएगा बैटी डिपार्टमेंट के बारे में बात करें तो गाइस वीओ Vivo T3 Ultra स्मार्टफोन में आपको 5500 mh की काफी बड़ी बेटरी देखने को मिल जाएगी और स्मार्टफोन में 4NM का प्रोसेसर यूज किया गया है तो बेटरी बेकप आपको अच्छा का सा मिलने वाला है लेकिन इंट्रस्टिंग बात यह है कि चार्जिंग के लिए 80 वोट की वाइड फास्ट चार्जिंग का स्पोर्ड भी दिया गया है और चार्जर आपको बोक्स में ही देखने को मिल जाएगा और स्मार्टफोन को आप अराउंड 50 मिनिट्स में फुल चार्ज कर पाऊगे और कुछ अदर डिटेल्स के बारे में बात करें तो गाईज वीवो टी स्पोर्ट रहने वाला है और स्मार्टफोन में आपको क्नेक्टिविटी के लिए ब्लूर्ट वर्जन 5.4 और वाइफाई 6E का स्पोर्ट देखने को मिलेगा और वीवो टी 3 अल्टर स्मार्टफोन में फीचर काफ़े इंट्रस्टिंग देखने को मिल जाते हैं वैसे प्र 30,000 ट्रिपलन रुपीज के अराउंड देखने को मिल जाएगा तो फिलाल दोस्तों यह कुछ इंफोर्मेशन थी वीवो टी 3 अल्टर स्मार्टफोन के रिगार्डिंग होफ़ले आप को वीडियो पसंद आए होगा पसंद आए तो लाइक कर देना अपने दोस्तों के साथ सेयर करना और अफकोर्स गाई चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना विलतर एक स्टुडियो में बाई बाई टेक कियर